और अब 24 चुनाव से जुड़ी बड़ी खबर आपको देदे कॉंग्रिस की गड़बंधन समीती की आंतरिक वैठक में लोकसभा चुनाव को रेकर चर्चा हुई है इसमें पाची ने ताउने लोकसभा चुनाव में खरीब 290 सीचो पर अपने दम पर चुनाव लड़ने का फैसला किया है इसे लेकर पाची ने तैयारी तेज कर दी है पाची के आंतरिक सुत्रों के मुताबिक कॉंग्रिस देश भर में मजबूत सीचो पर उमीदवार चैन की प्रक्रिया शुरू कर चुकी है पाची 290 सीचो पर खुद लड़ना चाहती है जबकि लगभग 100 सीच सायोगी दलों के साथ गडबंधन कर उमीदवार उतारने के पक्ष में है मतलब पुल 390 सीचो पर गंभीरता से चुनाव लड़ने की रणीती बनाई गई है और बाकी सीचो पर भी उमीदवार चैन में तेजी लाने का काम शुरू किया जाएगा पुर्वोतर के लगभग सभी राज्यों और केंदर शासित प्रदेशों में कॉंग्रिस अकेले चुनाव लड़ने के पक्ष में है अब आपको दिखाते हैं वो 10 राज्य जहां कॉंग्रिस अकेले चुनाव लड़ने की तयारी कर रही है ग्राफिक्स के जरी आपको बताते हैं कि कौन-कौन से वो राज्य है जहां पर कॉंग्रिस अपने दम पर चुनाव लड़ेगी तो गुजरात की 26 ऐसी सीटें इसके अलावा हर्याना की बात करें तो हर्याना में 10, असम में 10, पूर्वुतर के हला कि इसमें सभी राज्य शामिल है आन्थ प्रदेश की बात करें तो यहां पर 25, मध्य प्रदेश के 29 और तेलंगाना की भी बात करेंगे तेलंगाना में सत्रे, इसके अलावा हिमाचल की बात करने तो हिमाचल में चार, करनाटक में 28, केरल में 20, राजस्थान की बात करने तो 25 और 36 गड़ में 11 और उत्राखंड में या 5 ऐसी सीटे हैं जहाँ पर कॉंग्रिस अपने दम पर चुनाव लड़ेगी देखे ग्राफिकली हमने आपको समझाने की कोशिश की है कि 2024 के लिए कॉंग्रिस किस दिशा में आगे बढ़ना चाहती है या अकेले किनके राज्यों में चुनाव लड़ना चाहती है अब उन 9 राज्यों की बात करते हैं जहाँ पर कॉंग्रिस गड़ बंदन के साथ चुना यह आपको ग्राफिकली हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि गड़ बंदन के साथ कॉंग्रस जाती है तो किन-किन सीटों पर और कित्ती सीटों पर वो चुनाव लड़ सकते हैं दिल्ली में पांच ब्यार में 9-10 पंजाब में 8-9 कमिलनाडू में 9-11 उत्पदेश में 10-15 सी चपस